Good morning students, YouTube channel India old age में एक बार फिर से आपका स्वागत है। आज हम इस वीडियो में गहड़वाल राजवंश की जानकारी प्रदान करने वाले स्रोतों के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। तो देखिएगा, एग्जाम की दृष्टि से वीडियो बहुत महत्वपूर्ण है, अतः आपको वीडियो को बार बार देखना चाहिए। और यदि आप लोगों ने हमारे YouTube channel India old age को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें तथा वीडियोज को लाइक और शेयर करें ताकि आपके फ्रेंड्स तक भी इम्पोर्टेंट सूचना पहुंच सके। ठीक है, तो चलिए पढ़ते हैं गहड़वाल राजवंश की जानकारी प्रदान करने वाले इतिहास के स्रोत। प्रतिहार साम्राज्य के पतन के बाद कन्नौज तथा बनारस में जिस राजवंश का शासन स्थापित हुआ उसे गहड़वाल वंश कहा जाता है। इस वंश की उत्पत्ति के विषय में कोई निश्चित मत नहीं है। कुछ लेख गहड़वाल राजवंश को क्षत्रिय कहते हैं। इस वंश के शासक हिंदू धर्म और संस्कृति के पोषक थे तथा पूर्व मध्यकाल में इनकी गणना प्रसिद्ध राजपूत कुलों में की जाती थी। ठीक है, गुर्जर प्रतिहार राजवंश के पतन के बाद उत्तर भारत की राजनीतिक दशा हर्षवर्धन की। अब देखिएगा, जो गुर्जर प्रतिहार राजवंश है इसके पतन के बाद उत्तर भारत की राजनीतिक दशा कैसी हो गई थी, ठीक है, उसके बारे में हम पहले जानकारी प्राप्त करेंगे, फिर प्रतिहारों के बारे में आपको गहड़वालों के बारे में आपको बताएंगे। तो हर्षवर्धन की मृत्यु के बाद प्रतिहारों ने संपूर्ण उत्तर भारत में एक छत्र साम्राज्य स्थापित किया, किंतु विजयपाल जो 960 ईस्वी में शासक था के समय तक आते आते विशाल प्रतिहार साम्राज्य पूर्णतया छिन्न भिन्न हो गया तथा उत्तर भारत में पुनः राजनीतिक अराजकता एवं अव्यवस्था उत्पन्न हो गई। प्रतिहार साम्राज्य के ध्वंसावशेषों पर जिन राजवंशों का उदय हुआ उन राजवंशों में गहड़वाल राजवंश भी एक महत्वपूर्ण राजवंश था। ठीक है, अब देखिए गहड़वाल राजवंश की जानकारी प्रदान करने वाले ऐतिहासिक स्रोत कौन से हैं। गहड़वाल वंश का इतिहास मुख्यतः अभिलेख तथा साहित्य से ज्ञात होता है। इस वंश के प्रमुख लेखों को का विवरण इस प्रकार से देखिएगा। चंद्रदेव का चंद्रावली अर्थात वाराणसी दानपत्र, कुमार देवी का सारनाथ अभिलेख, गोविंद चंद्र का लार या देवरिया से प्राप्त अभिलेख, गोविंद चंद्र का वाराणसी तथा कमोली से प्राप्त ताम्रपत्राभिलेख। ठीक है, इन अभिलेखों के अलावा कुछ साहित्यिक कृतियों के द्वारा भी हम गहड़वाल वंश के बारे में जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। जैसे सर्वप्रमुख चंद बरदाई का पृथ्वीराज रासो है, जो गहड़वाल शासक जयचंद्र तथा चाहमान शासक पृथ्वीराज तृतीय के संबंधों पर प्रकाश डालता है, किंतु इसका विवरण अधिकांशतः अनैतिहासिक तथा काल्पनिक है।
मेरुतुंग का प्रबंध चिंतामणि भी जयचंद्र के विषय में जानकारी प्रदान करता है। गोविंद चंद्र का मंत्री लक्ष्मीधर राजनीति शास्त्र का प्रकांड विद्वान था, जिसने कृत्य कल्पतरु नामक ग्रंथ की रचना की थी। इससे तत्कालीन राजनीति, समाज एवं संस्कृति पर प्रकाश पड़ता है। मुसलमान लेखकों के द्वारा गहड़वाल तथा मुसलमानों के बीच हुए संघर्ष का पता चलता है। फरिश्ता जयचंद्र की सैनिक शक्ति का विवरण प्रस्तुत करता है। हसन निजामी के अनुसार जयचंद्र तथा मोहम्मद गोरी के बीच होने वाले संघर्ष तथा मोहम्मद गोरी की विजय का पता चलता है। ठीक है, तो देखिए फ्रेंड्स, ये वीडियो एग्जाम की दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण है, अतः आपको वीडियो बार बार देखना चाहिए। हमारा वीडियो अंत तक देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।